गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आप सब कैसे हैं? आप तो अब दिवाली की तैयारी में लगे हुए होंगे। आप लोग कैंडल्स कलेक्ट कर रहे होंगे, अपने लिए अच्छे अच्छे कपड़े खरीद रहे होंगे, मम्मी मिठाई बना रही होंगी, है ना? तो आज हम पहले इन सबको करने के बाद पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है। तो आप सब बच्चे कौन सी बुक निकालेंगे? बाल माधुरी, पेज नंबर फोर्टी फोर। तो इसमें शब्द रचना है। शब्द रचना मतलब आपको कोई भी एक अक्षर जोड़कर जहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, उसको आपको तीन अक्षर वाले शब्द बनाना है। नीचे दिए गए सही अक्षर को रिक्त स्थान में भरिए व शब्द बनाइए। तो ये है, पहले आपको ये पिक्चर देखनी है और ये क्या वर्ड बनेगा, पहले तो ये सोचेंगे और फिर इसमें से सेलेक्ट करके यहाँ पे लिखेंगे। ये किसकी पिक्चर है बेटा? ये है बतख। तो ब त ख बतख। तो यहाँ पे हमको इन्होंने अक्षर भी दिए हैं, आप इसको कट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे ब त ख बतख। अब ये पिक्चर किसकी है? जिसका बहुत बड़ा मुंह होता है और जो पानी में रहता है। क्या करता है ये? अपना मुंह खोल के जानवरों को खा जाता है और ये बहुत बड़ा एनिमल होता है और इसको क्या बोलते हैं? मगर, है ना? तो मगर के लिए क्या मिसिंग है? इसको पढ़ेंगे डैश ग र। तो इसमें क्या लिखेंगे हम? म मिसिंग है ना, तो म को यहाँ से हम करेंगे कट और यहाँ पे लिखेंगे म ग र, मगर। ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? आसपास पेड़ हैं, यहाँ पे मिट्टी है, घास है। क्या है बेटा ये? डैश ड़ क। तो क्या बन सकता है ये वर्ड? सड़क। देख रहे हो आप, सड़क है ये, सड़क, सड़क, सड़क। तो इसमें से हम इसको क्या करेंगे? कट कर देंगे स को और यहाँ पर लिखेंगे स ड़ क, सड़क। अब ये देखो, आपने देखा होगा इसको मंदिर में भी होता है, आपके घर में भी होता है। और इसको क्या बोलते हैं हम? कलश। क्या बोलते हैं इसको? कलश। यहाँ पे इसको रीड करेंगे डैश ल श। तो क्या बनेगा ये वर्ड? मैम ने अभी आपको बताया कलश। तो हम यहाँ पे क्या मिसिंग है? क मिसिंग है। क को कर देंगे हम यहाँ से कट और यहाँ पे लिखेंगे कलश, कलश।
अब ये देखो, ये क्या दिखाई दे रहा है बेटा आपको? यहाँ पे बिल्डिंग है, ये स्कूल है, हम्म, और ये मार्केट भी है इधर। क्या बोलते हैं इसको बेटे? ये है शहर। जहाँ पे शहर वो होता है जहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग होती हैं, पक्के मकान होते हैं, पक्की सड़क होती है, तो उसको बोलते हैं शहर। तो डैश ह र, तो क्या बनेगा ये? श ह र। आप इसको कट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे श ह र, शहर। डैश र ण, क्या दिखाई दे रहा है आपको ये? और हमारे पास क्या वर्ड बचा है अभी? च, चरण बनेगा ना ये। चरण बेटे जो पाँव होते हैं उसको हम चरण भी बोलते हैं Hindi में। जैसे पाँव होते हैं ना, या पैर बोलते हैं, पाँव को पैर भी बोलते हैं, और पैर को पैर और पाँव को हम एक और नाम देते हैं जिसको बोलते हैं चरण। तो यहाँ पे हम पहले कट करेंगे इसको और यहाँ पे लिखेंगे च र ण, चरण। क्या लिखेंगे? च र ण, चरण। तो एक बार इसको रिवाइज करते हैं हम। ब त ख, बतख। ब त ख, बतख। म ग र, मगर। म ग र, मगर। मगर होता है एक बहुत बड़ा जानवर और बतख होता है पक्षी, बर्ड बोलते हैं। जो बतख होती है वो पक्षियों में आती है और इंग्लिश में उनको बर्ड्स बोलते हैं। और ये जो मगर होता है ये बहुत बड़ा जानवर होता है और ये मुंह खोल के सब एनिमल्स को घूट भी जाता है, है ना। तो ये इसको बोलते हैं हम जानवर, है ना। मगर जो है वो जानवर है और बतख पक्षी है। स ड़ क, सड़क। स ड़ क, सड़क। इसको हम ड़ क्यों पढ़ते हैं? आपको मैम ने पहले भी बताया था और अब दोबारा से आपको रिपीट कर रहे हैं। जब ड के नीचे बिंदी आ जाती है उसको पढ़ते हैं हम ड़। क्या पढ़ते हैं उसको? ड़। क ल श, कलश। क ल श, कलश। श ह र, शहर। श ह र, शहर। च र ण, चरण। च र ण, चरण। च र ण, चरण। तो आप सब बच्चे पेज नंबर 44 को एक बार अच्छे से रिवाइज भी करेंगे घर में और इससे कनेक्टेड और भी आप खाली स्थान या रिक्त स्थान आप बनाएंगे और अपनी नोटबुक में लिखेंगे। Thank you बेटा।